So, मेरी प्यारे बच्चा पार्टी, वल्कम तो सचन्सर फिजिक्स, the finest and the easiest way to learn the concept, the channel and the place where you can feel the physics and then you realize that you are a nish mohabbat with physics. हाला कि अभी मैं physics का topic नहीं ले रहा हूँ बच्चा, लेकिन कुछ ये topics ऐसे हैं जो आपके लिए बहुत जाता interesting है, and मुझे पता है कि मेरी सभी बच्चा पार्टी इस वक्त इसी दर्द से, इसी परिशानी से, इसी पेन से होकर के गुजर रही है, कि हम करें तो करें क्या, ऐ ऐसे कोई top courses, जो कर लेने से, हमें बहुत future में benefit मिले, तो देखें बच्चा, आज के समय में, हर एक course beneficial है, तभी beneficial है, जिसमें आपका interest है, medical की तैयारी कर रहा है, interest है, doctor बनना है, पढ़ना तो पड़ेगा, है न, IIT में जाना है बच्चा, तो मेहनत करनी पड़ेगी, jayman's advance निकालना पड़ेगा, तो इस वीडियो के अंदर, मैं, NEET और जो हमारा engineering है, उसके अलावा भी और courses है, इससे पहले के वीडियो में, जो बच्चों ने नहीं देखा, मैं हाँ पर comment में pin कर देता हूँ, उसे मैंने 30 important courses बताया है, तो और मैंने कहा था बच्चा, कि अब उस 30 important courses में से, आपको जिस भी course का पूरा detail चाहिए, उस पर आप लोग जो है, comment कर देना या उसे like कर देना बच्चा, उसके उपर मैं video research करके, आप लोगों के सामने लेकर क्या हूँगा, जब आप लोगों का 12th का result आ जाता है, उसके बाद हम लोग नए series से, इस platform पर, क्योंकि ह हमने पिछले 6 साल से लगातार free of cost series दी है, और हमेशा बच्चों की सहायता की है, तो इस बार, J-Man's Advance, और साथे साथ CVSE के बच्चों को जो है, मैं help करने वाला हूँ, free of cost series आने वाली है, NEET की तैयारी आपको पता है बच्चा, हम Khan Sir के साथ associated हुए है, तो सेवा भाव से जु लिए तो आज की वीडियो को सुरू करते हैं, और इसके अंदर मैं आज आपके साथ discuss करूँगा, कि 10 essay courses, जो की बारवे के बाद important है, science की stream के विद्यारती हैं, बड़ ऐसे भी बहुत सारे courses हैं, जो science से related नहीं है, बड़ा उसमें career बना सकते हो बच्चा, यार देखो paper चाह paper आसानी होता है, tough होने ही लगता है, जो पढ़ते नहीं है, तो अगर आपकी compartment आने की संभावना है, तो बाबु अभी भी समय है पढ़ने लग जाईए, जिस भी विद्यारती को compartment आने के chances हैं, उनको नहीं समझ में आ रहा क्या करें, तो उस पर मैं वीडियो कल इस channel पर upload कर हैं, वो तो हैं हैं, अच्छी खास इसके अंदर salaries भी होती है, लेकिन yes, हमें जही और नहीं clear करना पड़ता है, बहुत डरावना होता है, बहुत सारे विद्यारतियों के लिए बहुत बार हम लोग pressure में कर रहे होता है, अब यह मैं कैसे कह रहा हूं confidently, क्यूंकि मैं बहुत स से पढ़ा रहा हूं बच्चा, मैंने catered किया हुआ है, जै मेंस वाले बच्चों को भी, एडवांस वाले बच्चों को भी, offline centers के अंदर इंसाती साथ अभी, फिलहाल में online पूरी तरह तरीके से नीट वाले बच्चों को मैं देख रहा हूं, offline भी देख रहा हूं, SSP विद् की तयारी भी करनी है, तो आप हमारे center पर विजिट कर सकता है, यहां पर यह समझाना चाता हूं बच्चा कि यह स्वही students को पता तो है, लेकिन बहुत सारे विद्यारती pressure में कर रहा होता है, जै ही और नीट, देखो यह खेल pressure का है ही नहीं, pressure इस चीच का मत लीजे कि मुझे पर निकालना exam, pressureEOULD का लीजे कि आज मैंने चितना पढ़ा है, जिस भी teacher से पढ़ा है, जहां से भी मैं पढ़ रहा हूँ, जिस भी XYZ किसी भी offline coaching class से पढ़ रहा हूँ, मैं कितने अच्छे से physics को cater कर पा हूँ, मैं कितने अच्छे से bio को समझ पा हूँ, मैं कितने अच्छे कैसा है उसको देखो बेशा की कठिन रास्ता लगेगा आपको ये दो साल की जर्णी जो भी बच्चे करने वाले हैं जिनका परिक्षा 2025 में होगा वो 11 वी पास करके 12 वी आये हैं ये वडियों सुन रहे होंगे जो बच्चे 10 वी पास करके ये बडियों देख रहे हैं आप सभी लोगों कॉल दबैस्ट है एक गलती वो मत करिए जो सब लोग करते हैं बात में पस्ताते हैं सुरू से नहीं लगते हैं उन्हें लगता है कि चलो मैं पारवी बोर्ट कर लूँगा उसके बाद करूँगा बट बाबु यह जे मेंस एडवांस और नीट एक्जाम है इसमें चाहिए है न और सैलरी रेंज बहुत अच्छा खासा होता यार यह तो हमने सिर्फ बेसिक निकाला है डीटेल्स निकालते हैं एक पूरे औस तन निकालते हैं तो भारत में इतना निकल कर क्या आता है बट एक बहुत अच्छे आयाइटी में से जब कोई बच्चा निकलता सिलेक्ट होता है तो बहुत अच्छा उसका पैकेज होता है यह भी एक डार्क रियालिटी है कि सभी बच्चों का सिलेक्शन नहीं हो पाता है है न तो वो लोग सोचते हैं कि अब हम क्या करें लाइफ खतम हो चुकी बट ऐसा क लाइन चुपी होई यह आपके अंदर बच्चों बहुत सारी योगिता है बस हमेना उस योगिता को पहचानना होता है जब मैं आज की दो साल पहले खुद को एक्सपोर कर रहा था ऐसा फाउंडर आया सीन लॉड ओफ स्टूडेंट्स जो ग्राफिक डिजाइनिंग में ब लेबल है तो आप न सिर्फ ऐसा मत सोचो कि बस हम कोर्स कर लेंगे डिग्री मिल जाएगा जॉब मिल जाएगी लाइफ दिया नहीं ऐसा नहीं जितना हो सके उतना बाबु खुद को एक्स्प्रोर करो और एक चीज याद रखना बच्चों किसी भी फील्ड को कम से कम 10 साल देना पड़ता है आज मैं इतने अगर मैं बोल पा रहा हूं यूट्यूब पे आज मैं यूट्यूब से अलग-अलग प्लैटफॉंस पर अगर चुना जाता हूं मिलते हैं लोग काम कर रहा हूं बच्चा तो वो सिर्फ और सिर्फ इसले बीकुज मुझे इस काम से प्यार है मैं बारवी कक्षा में था तब से पढ़ाना सुरू कर दिया था मुझे 2013 से लेकर कि अब तक जोड़ लीजी 11 साल है इनफेक्ट 2013 से तो मैं officially आया पढ़ाने के लिए not on online बट स्कूलों के अंदर ट्यूशन के अंदर जब मैं engineering कर रहा था बारवी जब मैंने पास किया था 2009 तब से मैं पढ़ाना सुरू कर दिया था तो कभी छोटे स्तर पर कभी बड़े स्तर पर वो करते करते आज 12-13 साल हो गया है तब जाकर की चीज होती है आजकल की लोगों की प्रॉब्लम भी है यह बाबू लोगों को है न दिखावे में लोग चले जाता है जैसे कि सोशल म बड़ा भाई चिकु भाई है बहुत सही बोलते थे दिल से बोलते थे तो यह सब की चक्रों में नहीं पढ़ना है किसी भी फिल्ड को बेटा तुम्हें 10 साल देना है तो यह चीज दिमाग में रखिए कि शॉटकट में हमको कुछ नहीं चाहिए रहे हम मैनत करेगा यार उ इतने जल्दी सीख गया इसको इतने पैसे के अनिंग हो रहे यहवो चीज भाग हे आप स्किल के पीछे बागा पैसा के पीछ भागे लिए तो चलो आप आप लोगों ही है कि हम भी भी टेक करके अच्छा खासा पाके ले सकते हिस्के उपर बहुत जादा फोकस BBA, Bachelor of Business Administration बहुत बड़ी लेबल पर आजकल students को switch होते हुए देखा है हमने BBA करके भी बहुत अच्छा option है बच्चा करियर आप बना सकते हैं 12 साइंस के बाद साइंस के students भी इसमें जाते हैं in fact हम जब 2013 में हमारा engineering खतम हुआ था तब हम तयारी कर रहे थे income tax officer की यानि SSC के उसमें दो एक्जाम होता है स्टाप selection commission में हम टाइर वन निकाल चुके थे टाइर टू में घर की कुछ हालात ऐसे हुए कि हम उस पर नहीं focus कि पढ़ाने में मन लग रहा था तो पढ़ते भी थे पढ़ाते भी थे दोनों काम करते थे तो हमको याद है बच्चा कि वहाँ पर न साइंस के students भी थे उस SSC की तैयारी में स्टाप selection commission में साथ ही साथ बाबू वहाँ पर arts के भी students थे और commerce के students भी थे तब जाकर के realize हुआ था कि यार साइंस स्ट्रीम के बच्चे ही हर जगा होता ऐसा नहीं है तुम्हारे commerce के भी होते है आर्ट्स वाले भी होते है बट रेशियो अप सिलेक्शन इन government exam science students का जादा था क्योंकि उनका maths अच्छा रह जाता है उनकी science अच्छी हो जाती है तो उसी तरीके से मैं कहा रहा हूँ कि जरूरी नहीं कि commerce वाला ही अगर BBA MBA करेगा तो उसको बहुत अच्छा जो है पोस्ट मिलेगा नाई science वाले students के में एक जरूरू जहान होता है अब आज कल का पता नहीं मुझे बट विज्ञान का प्रभा जिसके उपर चड़ जाता जिसको नशा होता है यह क्यों हुआ ऐसा क्यों हुआ तो वो हर छेतर में अच्छा ही कर रहा होता था BBA is also a very good option 50-55% के बाद भी अच्छे-च्छे colleges पड़े हुए आप research करिए देखिए आपके सहर में कौन से ऐसे colleges है बट बाबु मैं यहाँ जो भी कुछ बता रहा हूँ वो उसी basis पर बता रहा हूँ आपका interest होना चीए बच्चा अगर interest नहीं है ना तो कोई मतलब नहीं है यह बात ध्यान रखिएगा चलिए उसके बाद है LLB आजकल आप देख रहे हैं कानूनी सलाकार एक से एक बड़े हुए भाई साब जैसे जैसे उम्र बढ़ती है कानूनी सलाकार का वो खिटवा भी बहुते जादा हो जाता है हा पुछ पता भी नहीं चलेगा कानूनी सलाकार गॉर्मेंट जो वकील होते हैं इसके अंदर वो भी हो सकते हैं बड़े-बड़े कंपनिया आजकल आप देख रहे हैं भारत में स्टार्ट अप का कल्चर चला हुआ है किसी के कंपनी में ने ट्रेविन्यू है प्रॉफिट है लौस जो यह ल lb किये होज जो लोग होते हैं उनकी जुरत पढ़ते हैं उसमें बहुत सरे विज्ञान के स्टूदेंट्स होते हैं साइंस के स्टूदेंट्स होते हैं कॉन नहीं जानता गौरोत ने जसर को Size Sh комна और अब तो नहीं देखता हूं मैं चूंकि आर किश यह कर्र bank लेकिया I hope आप में से बहुत सारे विद्यारति उनके फैन होगी यस बिलकुल होना भी चाहिए क्योंकि सच में है inspiration है no doubt अब उनके comments बहुत अजीब से आते हैं कि content के लिए करते हैं बट देखिए उनका काम है जो भी करते हैं बढ़िया कर रहा है ठीक है फिर movies में भी आए फिर वो गाना वना भी गा रहे हैं जहाज भी उडा लेते हैं भाईसा मतलब एक आदमी कितना कुछ करता और वो ही उनका जब license रद हुआ बच्चा तो ललबी का बहुत अच्छा option है इसके अंदर यह तो कुछ नहीं है उपर ही कमाई बहुत जादा होती है बच्चा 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 इस नॉट गुड मैं उस चीज को प्रमोट नहीं कर रहा और वेसली करप्शन अच्छी बात नहीं होती है पाच्वे नंबर पर तो मैं क्या ही कहू उसका फिर सिदा physics, chemistry, bio और maths पर switch हो जाएंगी बट आप जो है बच्चा SSP knowledge आपको subscribe जरूर कर लीजेगा comment में pin कर रहा हूँ शनल पे सिर्फ career related आता और उसमें मैंने data science के बारे हैं बहुत detail ने बता है देखो simple समझाओ तो आज पूरी दुनियाना algorithm पर काम कर रही है कोई भ इसका interest इस course में अच्छा इसका interest इस course में तो इसको यही वाली आड दिखानी चाहिए तो basically जो data scientist होता है वो इस तरीके से परमाडू, bum, हधियार यह वो की NASA और यह सब में जाने वाले scientist नहीं ऐसे विज्ञानिक होते हैं जो data के उपर काम करते हैं कि यह तो इसके बाद यह अच्छा इसके बाद यह हो सकता, future में यह हो सकता, predictions इसे बड़ी सारी languages को सीखना पड़ता है, है न, coding वाले जो बंदे होते हैं उनके लिए खास करके, तो बारवी के बाद से online दुनिया बर के courses आ चुके हैं बच्चा जहां पर आप अपनी career जो है data science के through start कर सकते हैं और य I have seen की data scientist की जो salary होती है, पर मन्त 3,00,000,000,000,000 होती है, बहुत जादा founders को amount burn करना पड़ता है, in case if you wish to hire a data scientist to grow your company, तो बहुत अच्छा घासा package होता है, लेकिन आपको उतने फिर दिमाग का भी होना चाहिए, आपके पास में एक दम clear cut knowledge होना चाहिए कि यार यह data मुझे ऐसा म में तो बहुत नेक्स लेवल और 2024-2025 तक आते आते आप देखेगा कि डेटा साइंटिस्ट का बहुत बोलबाला होगा हमाई IT और नीट पढ़ा रहे हैं खुदी फिजिक्स बढ़ हम बच्चों को मोटिवेट करते रहते हैं आप डेवन्स अगर लगे हूँ आपका इंट्रे तो आप बहुत अच्छे पैसे कमा सकते हो सची बता रहा हूँ गया है अच्छे लोगों को हायर करती है आराम से इसमें भी बहुत अच्छे खासे पैकेजिस होते हैं बच्चा एंड आप देख रहे हो जिस तरीके से भारत में डिजिटलिशन हो रहा है जितने भी कॉम्प लिए होना वह सबसे अच्छी बात है आपका करियर अच्छे से चमकेगा ही बच्चा ठीक है फिर आपका बेसी होटल मेनेजमेंट है जिसको मैंजमेंट स्केस बहुत अच्छी लगती है गेस्ट आयों किस तरीके से रखना है कहां ले जाना है उनका शेडियूल क्या अब यह मैं किस तरीके से बोल रहा हूँ अगें दो साल की पुराना वाला एक फेलियूर का एक्सपिरियंस जो होता ना बच्चा बहुत नेक्स लिवल का होता है मैंको ऐसा लगता है सफलता तुन नहीं मिलने जाहिए जब आप एक बर फेल होते हो फिर आप जब नहीं कुछ कर नहीं की बात कर रहा हूँ नाम नहीं ले सकता बच्चा व्यक्ति बहुत खतरना क्यार है ना तो नाम नहीं ले सकता उस व्यक्ति का बट आप में से बहुत सारे विद्यारती जो लगातार बाव SSP को फॉलो कर रहे है दे माइट नो दे नेम ऑफ तैट परसन तो हुडल मेन मिलते थे किस तरीके से कंपनी को आगे ले करके जाना है तो वह एक अलग लेवल की स्किल होती है अब जिसको इंट्रेस्ट है हूटल मेनेजमेंट का कूर्स करिए बढ़ियां अच्छा खासा है इसके अंदर भी सेलरी भारत में आप देखी रहे है इसमें भी बहुत जबर बाज बारवी विद फिजिक्स केमेश्ट्री और बायलोजी कम से कम 50% अगर आपके पास में है तो बच्चों ये कूर्स आपके लिए बना हुआ भी फार्मेसी और जैसे मैं जहां से वडियो बना रहा हूं सूरत सहर से तो हमारे सूरत से लगबग 15-20-30 किलो मेंटर के डि होती है तो उनको MR बोला जाता है और वह भी बहुत अच्छा कासा पैसा कमाते हैं अब मुझसे बहतर तो कोई समाज ही नहीं सकता इसमें भी अनुबह मुझे हो चुका है पिछले 8-9 महीने पिता जी की दो सर्जरी हुई है मल्टी स्पेस लिस्ट होट हॉस्पिटल में पि बहुत मिलता है अब मैं आपको ट्रिक्स पता रहा हूं पैसे कमाने की बहुत गलत है चलिए हमारी के पैसिटी थी हमने पिताजी का दो बार सर्जरी करवा दिया आप सबके दो और प्यार से ही एपसलूटली फाइन लेकिन जिन लोगों की पास नहीं है वो सरकर अस्पताल में जाते हैं और उनके साथ वो अच्छा बिवार नहीं होता बच्चो तो आप में से ही बहुत अच्छे अच्छे डॉक्टर्स और एंजिनर्स बने यार फ्यूचर में और ऐसे गरीब लोगों की सहायता करें आगे बढ़े इंटेंशन अगर अच्छा होता ना बभू पै अच्छा करें बच्चा ठीक हमें यहां इस एक्जांपल के माध्यम से वह अमर वाली बात बता रहा था कि उसमें लिखा तो है यार लेकिन अगर आप खुद की मेडिकल स्टूर्स और यह एजन्सीस आपके पास है तो आप अच्छे खासे पैसे चंक में उसमें भी कमा सकत है और अच्छा कासा पैसे कमा लेता है यार यह तो आप तो आप ओनलाइन वेबसाइट सागे जो कहती है कि अगर आपका बजट इतना ही है तो भाईया हम इतने में आपका घर बनवा देंगे हाला कि उसके बाद फिर उपरी कमाई उनकी और होती है बोलते हैं कि यह लगड बहतर है सब कुछ मैटर करता है आप कितनी महनत करते हो बच्चा और एक चीज इस वीडियो से सिख करके जाए किसी भी फिल्ड को दस साल में निम्म दे दीजे फिर देखिए वो फिल्ड आपको कभी नहीं छोड़ेगा फिल्ड आपको उठा देगा चाहे टीचिंग फिल् हमारे बहुत नस्दीक रहा है यह टीचिंग मेडिकल और यह सब इसलिए हम क्या रहे है किसी भी फिल्ड को बच्चो दस साल दी दीजे कि जुन्दिगी बदल जाएगी ठीक है चली बहुत-बहुत शुक्रिया वीडियो पसंद आया तो अपने तमाम दोस्तों के साथ इसस चैंसर फिजिक्स सिंपल आप इंस्टाग्राम पर सर्च करेंगे और थोड़ा सा मोटिवेट होना चाहते हैं जिंदिगी के बारे में समझना चाहते हैं तो सात्विक थोट पर भी आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इस्टाग्राम की दो बहुत ही अच्छे पेजिस हैं बच् हराओर हम तो सबस्टाग्राम तो सकते हैं जिंगा हुआ रिंदिग्त रिंदिग करेंगे पर भी ज्सटागन